अस्सलाम वालेकुम। जनरल करैक्टरिस्टिक्स ऑफ एनिमल्स को स्टडी करने के बाद अब हम स्टडी करेंगे classification of animals on the basis of symmetry. Animals को डिफरेंट बेसिस पर क्लासीफाई किया गया है। कभी एनिमल्स को symmetry की बेस पे क्लासीफाई किया गया है, कभी उनकी जो बॉडी कैविटी है उस बेस पर क्लासीफाई किया गया है, कभी प्रोटोस्टोम्स, ड्यूटोस्टोम, कभी vertebrates, invertebrate. So different terminologies हैं। ये सारी टर्मिनोलॉजीज़ शुरू में हम इसलिए स्टडी कर रहे हैं कि जब हम फाइलम को स्टडी कर रहे होंगे वहाँ पर हम क्या बोलेंगे कि इस फाइलम के अंदर जितने भी एनिमल्स हैं उनकी symmetry radial है, इस फाइलम के अंदर जितने भी एनिमल्स हैं वो प्रोटोस्टोम्स हैं, वो ड्यूट्रोस्टोम्स हैं। तो ये टर्मिनोलॉजीज़ आपको अगर यहाँ पर समझ आ गई वहाँ पर आपको बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ओके, सो एनिमल्स को क्लासिफाई जो किया गया है इस लेक्चर के अंदर वो क्या है, on the basis of symmetry. Symmetry की बेस पर एनिमल्स की तीन क्लासेस हैं। पहली आ गई Radial Symmetry, दूसरे एनिमल्स कौन से आ गए bilateral symmetry वाले, तीसरे एसिमेट्री वाले। ओके, ये तीन टाइप की सिमेट्रीज हैं, इनको बारी बारी डिटेल में स्टडी करते हैं। Radial Symmetry वाले एनिमल्स कौन से होंगे? ये ऐसे एनिमल्स होते हैं जिनकी जो बॉडी स्ट्रक्चर है वो ऐसी होती है कि अगर हम उसे दो एक या एक से ज़्यादा जगह से काटें तो दो इक्वल हाफ में उनकी बॉडी डिवाइड हो जाए। एग्जाम्पल के ज़रिए मैं आपको बताता हूँ। जैसे ये पेन है, ठीक है, हम इसे दो जगह से इस तरीके से काट सकते हैं कि ये पेन दो इक्वल हाफ में डिवाइड हो सकता है। कैसे? सबसे पहले अगर मैं इसे ऐसे इस एक्सेस में डिवाइड करूँ तो ये पेन या मार्कर दो इक्वल हाफ में डिवाइड होगा कि नहीं होगा? डेफिनेटली होगा। यानी ऐसे मैंने डिवाइड किया, दो इक्वल हाफ में डिवाइड हो गया। लेकिन अगर इसे मैं ऐसे डिवाइड करूं फिर भी ये दो इक्वल हाफ में डिवाइड होगा। इसका मतलब ये है कि इसका सेंट्रल एक्सिस क्या है, जो बिल्कुल सेंटर के अंदर है, और इसे हम एक से ज़्यादा जगहों से डिवाइड करके दो इक्वल हाफ में डिवाइड कर सकते हैं। तो ऐसे एनिमल्स जिनको हम एक से ज़्यादा जगह से काट कर दो इक्वल हाफ में डिवाइड कर सकें, दो मिरर इमेजेस बना सकें, तो ऐसे एनिमल्स कौन से होते हैं? Radial Symmetry वाले होते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर हमारे पास जेली फिश है, स्टार फिश है, इस तरह डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स ऐसे हैं जिन्हें हम दो इक्वल हाफ्स में एक जगह से ज़्यादा जगह से कट लगाकर दो इक्वल हाफ में डिवाइड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर ये जेली फिश है, इसे हम ऐसे काट सकते हैं, ऐसे काट सकते हैं, ऐसे काट सकते हैं, ऐसे। सो डिफरेंट जगहों से हम काट कर इसे दो इक्वल हाफ में डिवाइड कर सकते हैं। इसी तरीके से जो स्टार फिश है उसे हम इस तरीके से हम एक एक्सिस से ज़्यादा या एक प्लेन से ज़्यादा जगहों से स्लाइस कर सकते हैं और दो इक्वल हाफ में डिवाइड कर सकते हैं। सो ऐसे एनिमल्स कौन से होंगे? Radial Symmetry उनकी बॉडी होगी। Okay, these animals can be sliced into two equal halves from more than one plane. एक प्लेन से ज़्यादा हम जगहों से काट कर इन्हें दो इक्वल हाफ में डिवाइड कर सकते हैं। Bilateral Symmetry वाले एनिमल्स कौन से होंगे?
Bilateral symmetry वाले एनिमल्स का माउथ होगा और एनस पोर्शन होगा और इन्हें हम सिर्फ एक जगह से दो इक्वल हाफ में डिवाइड कर सकेंगे। इसकी एग्जांपल ह्यूमंस हैं, यानी इंसान को अगर हम यहाँ सेंटर से कट करें तो दो इक्वल हाफ में इंसान डिवाइड हो रहा है, ठीक है। अगर यहाँ से कट करेंगे तो दो इक्वल हाफ में डिवाइड नहीं हो रहा, और किसी जगह से भी इंसान को दो इक्वल हाफ में डिवाइड हम नहीं कर सकते, सिर्फ एक एक्सेस से, एक प्लेन से हम दो इक्वल हाफ में डिवाइड कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर हम यहाँ पर देखें तो ये एक बी है, तो इसको भी हम जब ऐसे सेंटर से काटेंगे, फ्रंट से काट रहे हैं, ठीक है, तो ये दो इक्वल हाफ में डिवाइड होगी, एक आँख इस साइड आ गई, एक पर आ गया, आधी बॉडी आ गई, आधी टांगें आ गई, सो दो इक्वल हाफ में ये डिवाइड हो जाएगी। ओके, यहाँ पर मैंने कुछ टर्मिनोलॉजीज लिखी हैं, ये, ये समझना भी ज़रूरी है, तो इन्हें भी समझ लेते हैं यहाँ पर ही। यहाँ पर अगर आप देखें तो ये बी का ऊपर वाला पोर्शन है, इसे मैंने डोर्सल एरिया का नाम दिया है, और ये जो नीचे वाला है ये क्या है, वेंट्रल एरिया है, ठीक है। और इसके अलावा आपको वर्ड सुनने को मिलते हैं anterior and posterior area, anterior part, posterior part, तो ये टर्मिनोलॉजीज आपको देखने को मिलती हैं, ये मैं आपको समझा देता हूँ। यानी ऐसे एनिमल्स या ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनकी बॉडी स्ट्रक्चर ऐसे लंबी लंबी होती है, ठीक है, ज़मीन की तरफ होती है, जैसे कुत्ता हो गया और घोड़ा हो गया, भैंसें हो गई, परिंदे हो गए, ठीक है। ऐसे एनिमल्स का जो बैक वाली साइड होती है वो क्या होती है, डोर्सल एरिया होता है, और जो चेस्ट वाली वाला एरिया होता है वो क्या होता है, वेंट्रल एरिया होता है। और जो माउथ वाला एरिया होता है वो क्या होता है, एंटीरियर एरिया होता है, एंटीरियर पोर्शन होता है। और जो एनस वाला या बट वाला एरिया होता है वो क्या होता है, पोस्टीरियर एरिया होता है, पोस्टीरियर पोर्शन होता है। जबकि अगर हम इंसानों की बात करें तो इंसानों का जो चेस्ट वाला एरिया है वो कौन सा होगा, जो यहाँ पर इनका है वेंट्रल एरिया। जो बैक वाला एरिया वो कौन सा होगा, जो यहाँ पर इन ऑर्गेनिजम्स का मैंने दे रखा है डोर्सल एरिया, बैक वाला एरिया डोर्सल एरिया। और इंसानों का वेंट्रल सॉरी एंटीरियर और पोस्टीरियर एरिया कौन सा होगा, ऊपर और नीचे नहीं होगा, ठीक है। एंटीरियर पोर्शन कौन सा होता है, माउथ की फेस में जो हो, सो इंसान का माउथ, क्योंकि इंसान इस तरीके से इनकी symmetry है इंसान की, ठीक है, तो माउथ की सरफेस वाली साइड पर जो एरिया होगा वो कौन सा होगा, एंटीरियर होगा। और बैक सरफेस वाला जो एरिया होगा, बट सरफेस वाला जो एरिया होगा वो कौन सा होगा, पोस्टीरियर होगा। सो इसका मतलब है इंसानों के केस में dorsal is equal to posterior and ventral is equal to anterior, यानी आगे वाले एरिया को हम इंसानों के केस में एंटीरियर भी बोल सकते हैं और वेंट्रल भी बोल सकते हैं, जबकि बैक एरिया को हम पोस्टीरियर भी बोल सकते हैं और डॉर्सल भी बोल सकते हैं। सो ये कुछ टर्मिनोलॉजीज क्लियर करनी थी। ओके, अब हम तीसरी टाइप की symmetry की तरफ आते हैं। कुछ ऑर्गेनिज्म सिर्फ इस symmetry के अंदर लाई करते हैं और इस symmetry को बोलते हैं एसिमेट्री, यानी ये ऐसे एनिमल्स होते हैं जिनकी कोई symmetry ही नहीं होती, यानी आप जिधर से भी काटें दो इक्वल हाफ में ये एनिमल्स डिवाइड नहीं होंगे। इसकी एग्जांपल आ गई स्पॉन्जेस वगैरह और कुछ हाइड्रा भी इस टाइप के आते हैं।
सो इनको आप जब आप किसी भी प्लान से डिवाइड करते हैं तो दो इक्वल हाफ में ये डिवाइड नहीं होते, इसलिए हम कहते हैं कि ये एनिमल्स क्या हैं, इनकी कोई symmetry भी नहीं है। सो होपफुली आपको लेक्चर समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए मुझे इजाज़त है, शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।